मित्रों, आज का ये वीडियो कोई कथा, कोई कहानी ऐसा कुछ नहीं है। आज का ये भी वीडियो हमारे सनातन धर्म, हमारा हिंदू धर्म, हमारे कश्मीर पंडित जो भी वहाँ रहते थे कश्मीर में, उनके आधार पर उधर की असली सत्य कथा क्या है, ये आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। जो कश्मीर पुराने ज़माने से, बहुत सालों से, हज़ारों सालों से ऋषि मुनि वहाँ रहते थे, आज उस जगह पर आखिर इतना युद्ध क्या हो गया और क्यों, किसने ये आग लगा दी कश्मीर में, तो ये वीडियो में हम देखने वाले हैं। मित्रों, अगर आप भी ऐसे ही सवालों के जवाब जानना चाहते हो तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और पूरा देखिएगा। नमस्कार और स्वागत है आपका धर्म श्री विज्ञान पर फिर से एक बार। चलिए दोस्तों, आज के इस न्यू वीडियो को हम शुरू करते हैं। जिस कश्मीर में कश्मीर पंडित हजारों साल से रहते आ रहे थे, जो कभी कश्यप ऋषि की वो भूमि थी जहाँ दरिया है, पहाड़ है, कुदरत की नक्शी है, उसी कश्मीर में सामूहिक चिताई जली थी। नब्बे का दशक कश्मीर में बर्बरता का वो दौर लेकर आया था जिसे आज के से पहले देखा गया ना सुना गया। कश्मीरी पंडितों को मारा गया, बेटियों के साथ वहाँ पर बलात्कार हुए। कश्मीरी पंडितों को अपने घर छोड़कर दर दर भटकना पड़ा था। तीन दशक के बाद एक फिल्म सामने आई है कश्मीर फाइल्स के नाम से आज, जिसने इस दर्द को फिर से कुरेदा है। आपको जानकर हैरानी होगी, उस भयानक दौर में आतंकवादियों को कट्टरपंथियों ने मिलकर बीस हजार कश्मीर पंडितों को घरों को फूंक दिया था, जलाकर राख कर दिया था। कश्मीर में एक सौ पाँच स्कूल, कॉलेज और एक सौ तीन मंदिरों को तोड़ दिया गया था। एक आंकड़े के मुताबिक ग्यारह सौ से ज़्यादा कश्मीर पंडितों की बेरहमी से हत्या कर दी गई थी। सन उन्नीस सौ सत्ताईस तक कश्मीर में हिंदुओं की आबादी पंद्रह टक्के थी, जो साल उन्नीस सौ इक्कीस में पाँच टक्के रह गई थी। और उसके बाद दो हज़ार में, सन दो हज़ार में घाटी में हिंदुओं की आबादी दो पॉइंट सेवन सेवन टक्के हो गई, जबकि दो हज़ार ग्यारह में ये आबादी बढ़कर तीन पॉइंट फोर्टी टू फीसदी गई।
अगर सिर्फ हिंदुओं की बात करें तो साल दो हज़ार ग्यारह में अड़ीस टक्के लोग हिंदू आबादी में घाटी में मौजूद थे। अकेले श्रीनगर में दो हज़ार एक में चार फीसदी हिंदू थे और दो हज़ार ग्यारह में दो पॉइंट छह फीसदी रह गए थे। एक आंकड़े के मुताबिक अब कश्मीर में कश्मीर पंडितों के ही करीब आठ सौ आठ परिवार रह गए थे। आबादी के लिहाज से करीब साढ़े तीन हजार वर्ष कश्मीर पंडित घाटी में मौजूद थे। कश्मीर पंडितों के परिवार, उनका दर्द सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कश्मीर में कश्मीरी पंडितों की मौत का सिलसिला उन्नीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को शुरू नहीं हुआ था, वो तो अत्याचार का चरम बहुत पहले से था। क्रूरता इतनी बढ़ गई थी कि आगाज तो दस साल पहले से ही हो गया था। इस क्रूरता का आगाज दस साल पहले यानी कि उन्नीस सौ अस्सी में हो चुका था। सन अस्सी का दशक समाप्त होते होते पाकिस्तान में आतंक की ट्रेनिंग शुरू की हो चुकी थी। सैयद सलाउद्दीन और यासीन मलिक उन आतंकियों में से हैं जिन्होंने सबसे पहले घाटी में बंदूक लहराई थी। पहली बार धर्म के नाम पर कश्मीर की आवाम को बांटा जाने लगा। स्थानीय लोग उनके दिमाग में जहर भर रहा था। साल उन्नीस सौ सत्तासी एक विधानसभा में चुनाव में धांधली के आरोप लगे थे, जिसके बाद बड़ी संख्या में युवाओं ने हथियार उठाए और कश्मीर में नब्बे के दशक उनका खूनी खेल शुरू हो गया था। आज तक घाटी को जला रहा है। इसी जिहादी ने कश्मीरी पंडितों को जीते जी नरक की आग में ढकेल दिया था। साल उन्नीस सौ नवासी में कश्मीर में आतंकवाद का दौर विस्तार लेने लगा था। हिजबुल मुजाहिदीन और जे के एल एफ इन्होंने कश्मीर में जिहाद का ऐलान कर दिया था, जिसके बाद मौत का तांडव और गोलियां बरसने लगी थी। घाटी में कश्मीरी पंडितों को बुरे दिनों की पहली आहट चौदह सितंबर उन्नीस सौ नवासी को आई थी। भाजपा के राष्ट्रीय कार्यकारिणी उनके सदस्य और कश्मीरी पंडित तिलक लाल तपलू जे के एल एफ ने हत्या कर दी थी। इसके बाद जस्टिस नीलकांत गंजू उनकी भी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। उस दौर के अधिकतर हिंदू नेताओं की हत्या कर दी। उसके बाद तीन सौ से ज़्यादा हिंदुओं को आतंकियों ने मौत के घाट उतार दिया था।
जमात ए इस्लामी, इन्होंने कश्मीरी में रहकर कश्मीर में के पंडितों को उन पर कहर बरसाने की साजिश की। जिहादी संगठन जमात ए इस्लामी भी, भी शामिल था, जिसने साल उन्नीस सौ नवासी में इस्लामिक ड्रेस कोड लागू कर दिया और नारा दिया गया, हम सब एक है, तुम भागो या मरो। इसके बाद कश्मीरी पंडितों को घाटी छोड़कर जाने लगे थे, ऐसा उन पर कहर बरसाया था। करोड़ों के मालिक कश्मीरी पंडित अपनी पुश्तैनी जमीन जायदाद छोड़कर रिफ्यूजी कैंपों में रहने लगे और मजबूर हो गए थे। घाटी के उर्दू अखबार में भी कश्मीरी पंडितों को परेशान करने लगे थे। हिज्ब उल मुजाहिदीन, उन्होंने लिखा है, सभी हिंदू अपना सामान बांधें और कश्मीर छोड़कर चले जाएं। घाटी की कई मस्जिदों पर कट्टरपंथियों ने कब्जा कर लिया। वहाँ से हिंदू विरोधी भाषण दिए जाने लगे। कश्मीरी पंडितों के घर के दरवाज़ों पर नोट लग गया जिसमें लिखा था, या तो मुस्लिम बन जाओ या कश्मीर छोड़ दो, ऐसा वहाँ पर लिखा था। कश्मीर पंडितों ने पाकिस्तान की तत्कालीन प्रधानमंत्री बेनजीर भुट्टो ने टीवी पर कश्मीरी मुस्लिमों को भारत से अलग होने के लिए भड़काना शुरू कर दिया था। कश्मीर से पंडित रातों रात अपने सब कुछ छोड़ने के मजबूर हो गए थे। वो काली रात कश्मीरी पंडितों के परिवार आज भी नहीं भूले होंगे। कश्मीरी पंडितों की बस्तियां बंदूकों ने वीरान कर दी। आपको जानकर हैरानी होगी कि अपने ही देश में कश्मीरी पंडितों का दर्द किसी ने नहीं सुना होगा। करीब सत्तर अपराधियों को जेल से रिहा किया गया था। कश्मीरी पंडित अपने घर आंगन को छोड़कर पूरे देश में पनाह लेने के लिए मजबूर हो गए थे, क्योंकि आतंकियों ने क्रूरता की हर हद पार कर दी थी। सीरिया और इराक में I S I S इन्होंने जुर्म बरपाया, वो तो कश्मीर पंडित तीस साल से पहले झेल चुके हैं। जिस समय कश्मीरी पंडितों का पर उन पर अत्याचार और काला अध्याय लिखा जा रहा था, उस वक्त कश्मीर के मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला थे, जो साल उन्नीस सौ नवासी की जुलाई से लेकर नवंबर करीब सत्तर अपराधियों को जेल से रिहा किया गया था। उन्होंने ये अपराधी क्यों छोड़े गए, जवाब आज तक किसी ने नहीं दिया था। लेकिन फिर कश्मीर में जो तांडव हुआ उसे दुनिया ने जरूर देखा होगा और सबको पता है। चौदह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे डोडा में बस रोक कर पंद्रह हिंदियों की हत्या कर दी गई थी। इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे जम्मू के संग्रामपुर में घर में घुसकर सात कश्मीरी पंडितों को किडनैप करके मार डाला गया। उसके बाद पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे हथियारबंद आतंकियों ने चार कश्मीरी परिवार के तेईस लोगों की गोलियों से भून कर मार डाला। इतनी गोलियां बरसी। उसके बाद तेरह अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे को उधमपुर में सत्ताईस हिंदियों को मौत के घाट उतार दिया गया, जिसमें ग्यारह बच्चे भी शामिल थे। उन बच्चों का क्या कसूर था? कश्मीर को धरती का जन्नत कहा जाता है, लेकिन घाटी को जन्नत कैसे माने, क्योंकि जन्नत में तो जुल्म के लिए कोई जगह नहीं रहेगी। जब तक कश्मीरी पंडितों की दर्द भरी दास्तां जिंदा है, घाटी को जन्नत कहे, उन पर कहे जाने वाले सवाल उठता रहेगा। इतिहास की सबसे बर्बर क्रूरता उसके बाद अपने ही देश में कश्मीरी पंडितों का पलायन शुरू हो गया था। कश्मीरी पंडित ही नहीं, पूरे देश में पंडितों का यह हाल हो गया था कि कहीं उनको आसरा मिल जाए, यह वह चाहते थे, पर नहीं मिल रहा था ऐसा कुछ। घाटी में कश्मीरी पंडितों की आबादी सिर्फ पॉइंट वन परसेंट है। कश्मीरी पंडित जम्मू और देश के दूसरे इलाकों में रिफ्यूजी कैंप करके रहने को मजबूर हो गए थे। करोड़पति कश्मीर पंडित सड़क पर आ गए थे। जम्मू के ग्यारह राहत शिविरों में कश्मीरी पंडितों की आबादी करीब एक पॉइंट आठ लाख थी, जिनका दर्द सुनने वाला भी कोई नहीं था। ऑल कश्मीरी पंडितों को ऑडिशन कमेटी उनके मुताबिक कश्मीर घाटी से बाहर बासठ हजार विस्थापित परिवार रह रहे थे। इनमें से चालीस हजार परिवार जम्मू में, बीस हजार परिवार दिल्ली में, जबकि बाकी दो हजार परिवार देश के दूसरे शहरों में रहने लगे थे। वह मजबूर थे। आपने आबादी बढ़ने की दर तो सुनी होगी, लेकिन कश्मीरी पंडितों की आबादी कत्ल आम उसके बाद घट गई। एक रिपोर्ट के मुताबिक साल उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार चौदह के दौरान कश्मीर से पलायन करने वाले बासठ हज़ार कश्मीरी परिवारों में सिर्फ दस हज़ार बच्चे ने जन्म लिया था, जबकि इसी दौरान तेईस हज़ार सात सौ आठ कश्मीरी पंडितों की मौत हुई। ये मौतें उस दर्द की वजह से हुई हैं जो कश्मीरी पंडितों ने घाटी में झेला था। सोचिए, इतना दुख कभी सुना है जहां जन्म कम होने लगे और मौत ज़्यादा हो जाए, ऐसा वहाँ पर कहर बरसता था। जन्नत से निकाले जाने के बाद कश्मीरी पंडित गंदी बस्तियों में रहने को मजबूर हो गए थे। सरकार ने भी सिर्फ वायदा किया था, किसी ने भी इनके आंसू नहीं पोंछे। दस जुलाई दो हज़ार चौदह को कश्मीरी पंडितों के पुनर्वास के लिए पाँच सौ करोड़ आवंटित किए गए। पाँच सितंबर दो हज़ार चौदह को राजनाथ सिंह ने तत्कालीन सी एम उमर अब्दुल्ला से कश्मीरी पंडितों के पुनर्वास के लिए जमीन मांगी थी। केंद्र सरकार की स्कीम पर अलगाववादियों ने विरोध दर्ज कराया गया था। सात अप्रैल दो हज़ार पंद्रह को केंद्र ने कश्मीरी पंडितों की टाउनशिप के लिए जमीन मांग ली। तत्कालीन सी एम मुफ्ती मोहम्मद सईद ने जमीन देने का भरोसा दिलाया। आठ अप्रैल दो हज़ार पंद्रह को कश्मीरी पंडितों की टाउनशिप की मुफ्ती सरकार यू टर्न ले लिया। मुफ्ती सरकार ने पंडितों को उनके उजड़ने की जगह पर बसाने की बात कही। उन्नीस जनवरी दो हज़ार सत्रह को विधानसभा में कश्मीरी पंडितों की वापसी का प्रस्ताव पास किया गया। चौबीस जनवरी दो हज़ार सत्रह को सरकार ने पुनर्वास के लिए आठ जगह पर सौ एकड़ जमीन उसकी पहचान की। ऐलान तो तब खूब हुए, पर अभी तक कश्मीरी पंडितों के उजड़े घर बसे नहीं हैं, उनके दर्द पर मरहम लगा नहीं है। उल्टा कश्मीरी पंडितों के साथ सिर्फ राजनीति कर उनके जख्मों के बार बार कुरेदा गया है। उनको इतना जख्म हुआ है आप सोच भी नहीं सकते। अब तो जख्म भी नासूर बन गए हैं, जिन्हें कश्मीरी फाइल्स ने फिर से दर्द से भर दिया है। फिल्म का विरोध करना या उसका विरोध या समर्थन करना किसी भी नागरिक का अधिकार है, लेकिन हमारे ये हमारे लिए इस कश्मीरी फाइल्स का, कश्मीरी पंडितों का सच जानना उतना ही आवश्यक है और ये हमारा कर्तव्य है एक सनातन धर्म, हिंदू नागरिक और भारत का देशवासी होने के हिसाब से।
मित्रों, उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो पूरे हिंदुस्तान के हिंदू धर्म और सनातन धर्म के लिए है। आज हम आवाज़ उठाएंगे और कश्मीरी पंडितों की जो भी जगह है उन्हें मिले, ऐसा कुछ करके दिखाएंगे। दोस्तों, अगर कुछ बात करनी हो तो कमेंट्स करके ज़रूर बता सकते हो। ओके दोस्तों, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये वीडियो शेयर कीजिए और हर कोई इंसान कश्मीरी पंडित उनकी जो भी हत्या की गई है वो जान सके। चलिए दोस्तों, फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय।